जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Biogen pharmachem लिमिटेड कंपनी पर बात करेंगे। एक शानदार पेनी शेयर जिसने बेहद कम समय में अच्छा रिटर्न दिया है, लेकिन जैसा कि अमूमन हर स्टॉक में होता है, अच्छा खासा रिटर्न देने के बाद उसमें 20 से 25 परसेंट गिरावट आता है। तो यह शेयर भी अब नीचे की तरफ लुढ़क रहा है, अर्थात शेयर प्राइस में गिरावट आ रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कंपनी फ्यूचर में कितना सस्टेनेबल है, फ्यूचर में इस कंपनी का कोई ग्रोथ है या नहीं, हमें इसमें कब तक ठहरना चाहिए, लॉन्ग टर्म के नजरिए से इसमें पैसा लगाना अच्छा रहेगा या नहीं, साथ में नए लोगों के लिए कोई जगह है या नहीं। हर एक चीज़ का जवाब इस वीडियो में एकदम तफसील से ढूंढने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल आसान भाषा में आपको बताऊंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये जो कंपनी है Biogen pharmachem लिमिटेड काम क्या करती है। मैं ये हर एक वीडियो में आपको बताता हूँ कि बिजनेस मॉडल को समझना बहुत जरूरी है। तो ये जो कंपनी है इंगेज है फाइनेंशियल एक्टिविटीज से, यह स्टॉक मार्केट और सिक्योरिटीज मार्केट में पैसे लगाती है और उससे पैसा बनाती है। बिजनेस मॉडल कुछ खास अट्रैक्टिव नहीं है, जितने भी पेनी शेयर के फाइनेंशियल सेक्टर के कंपनियां हैं सबका यही हाल है। आइए इसका समझते हैं इसका क्या हाल है। समझिए, मार्केट कैप है अभी 102 करोड़ रुपए, अर्थात पेनी शेयर है, यह तो आप जानते हैं। शेयर प्राइस है एक रुपये संतावन पैसा और अभी डाउन ट्रेंड में, अर्थात नीचे की तरफ जा रहा है, यह भी आपको पता है। हाई लगा चुका है एक रुपये बिरासी पैसा का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। यहीं तक आने के बाद इसका शेयर प्राइस नीचे की तरफ लुढ़कना शुरू हुआ है। अभी कुछ दिन हुआ, दो चार पाँच दिन से नीचे की तरफ लुढ़क रहा है। समझेंगे 25 दिसंबर पिछले साल से, मतलब दिसंबर से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ। 25 दिसंबर के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस था 50 पैसा। 50 पैसा से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ और पहुंच गया एक रुपये बिरासी पैसा के आसपास। मतलब समझिए कि दिसंबर से अभी फरवरी चल ही रहा है, पूरा फरवरी तक अभी तक इसका share price up trend graph में रहा। कहने का मतलब है कि 50 पैसा से एक रुपये बिरासी पैसा तक आया, मतलब प्रॉफिट बुकिंग तो ज़बरदस्त हुआ है इसमें। और समझिए अब सवाल ये है कि जब शेयर प्राइस नीचे जा रहा है तो कहाँ तक जा सकता है। तो इसका जो ठहराव लेवल है, जिसको अंग्रेजी में सपोर्ट लेवल कहते हैं, वो है एक रुपया तीस पैसा। उम्मीद है कि कंपनी का शेयर प्राइस डाउन होकर एक रुपया तीस पैसा के आसपास तक जब आएगा यहाँ पर ठहर जाएगा, लेकिन इसकी उम्मीद बहुत कम है। इस क्यों क्यों कम है, क्योंकि इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। फिलहाल ये समझिए कि एक रुपया तीस पैसा तक नहीं ठहरता है तो और नीचे आएगा, सत्तर पैसा के आसपास तक आ सकता है। और सत्तर पैसा पर भी अगर शेयर प्राइस नहीं रुका, इससे भी नीचे जाता है, तब पुनः पचास पैसा जो कि 25 दिसंबर के आसपास था वहाँ तक आ सकता है। यहाँ तक आने के बाद उम्मीद है कि कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर जाएगा। हालांकि आप देखेंगे अब भी एक माह में इसका जो सिग्नल है ग्रीन ही दिखा रहा है, मतलब छियालीस परसेंट का रिटर्न अभी भी दिखा रहा है। अभी कोई भी पेनी शेयर जब टूटना शुरू होता है तो एक माह का जो उसका रिटर्न होता है निगेटिव में आने के बाद ही फिर ऊपर उठना शुरू होता है। जैसा कि अमूमन देखा जाता है, ये कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन सामान्यतः ऐसा होता है कि एक माह का रिटर्न जब माइनस छियालीस परसेंट के आसपास हो जाता है तब शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाना शुरू होता है। अब फंडामेंटल देखते हैं कैसा है कंपनी का। जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है क्वार्टर थ्री में, उसमें कंपनी का रेवेन्यू कुछ नहीं हुआ, जीरो जीरो हुआ है। क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू एक करोड़ बाईस लाख का था और वही आप देखेंगे क्वार्टर थ्री में एकदम जीरो जीरो हुआ, कोई बिजनेस कोई सेल ही नहीं हुआ इस कंपनी का। और प्रॉफिट की बात करें जिसको पी ए टी कहते हैं, वह देखें क्वार्टर टू में एक लाख का था, क्वार्टर थ्री में भी एक लाख का, ये मतलब बराबर रह गया, कम ना कम हुआ ना ज़्यादा हुआ। और अर्निंग पर शेयर तो पिछले बार भी जीरो था, इस बार भी जीरो है। पेनी शेयर में अर्निंग पर शेयर कुछ खास मायने नहीं रखता, लेकिन अगर बढ़ता तो अच्छा होता। तो अगर ओवरऑल देखें तो क्वार्टरली नतीजे के हिसाब से तो लग रहा है कंपनी का बिजनेस फिलहाल अच्छा से रन नहीं कर रहा है। रिजर्व भी देखेंगे माइनस में ही है, माइनस दस पॉइंट नौ एक करोड़ है और कई क्वार्टर से पिछले इसी रेंज में माइनस में ही रह रहा है इसका रिजर्व। हालांकि कंपनी पर कर्जा कुछ नहीं है, कंपनी डेब्ट फ्री है, लेकिन रिजर्व होना चाहिए कंपनी के पास, क्योंकि रिजर्व होता है तो कंपनियां बुरे समय में अपने शेयर होल्डर्स को और अपने आप को संभाल पाती हैं। इसके अलावा देखेंगे तो कंपनी के पास असेट्स है चौवन करोड़ पच्चीस लाख का, लेकिन यह अभी नीचे की तरफ लुढ़क रहा है, साल दर साल इसका असेट्स कम होते जा रहा है। लायबिलिटीज सिर्फ ग्यारह लाख का है और यह ग्यारह लाख का और यह भी कम हो रहा है। तो ये पॉइंट ठीक है कि लायबिलिटीज कम हो रहा है, लेकिन असेट्स भी बढ़ना चाहिए। Company A S M G S M list से बाहर है, अर्थात तभी इसमें अगर कोई एंट्री लेना चाहते हैं तो बेशक लेने के बारे में सोच सकता है। लेकिन जब आप आर एस आई देखेंगे तो आर एस आई नब्बे के ऊपर है, अर्थात अभी आप इसमें एंट्री लेने की सोचिएगा भी मत, क्योंकि अभी यह और डाउन आएगा और जब आर एस आई तीस पैंतीस के आसपास होता है ना, तब उसमें एंट्री लेने के बारे में सोचा जाता है। तो मैं ये कह रहा था कि आर एस आई अभी डाउन आ रहा है तिरानवे के आसपास है और जब यह तीस पैंतीस के आसपास आर एस आई आएगा तब तक इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन होकर सत्तर पैसा के नीचे आ चुका रहेगा। उस समय अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन अभी मत लीजिएगा। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी बिल्कुल नहीं, जीरो जीरो परसेंट है, जैसा कि अमूमन हर पेनी स्टॉक में होता है, प्रमोटर्स नहीं होते हैं। पब्लिक के पास पूरा का पूरा हिस्से शेयर्स पड़ा हुआ है, पब्लिक की हिस्सेदारी इसमें पूरा हंड्रेड परसेंट है। आप समझिए, जैसा कि हम सभी जानते हैं पेनी स्टॉक में कोई प्रमोटर्स की हिस्सेदारी या फंडामेंटल ज़्यादा मायने नहीं रखता, जो हकीकत है। और पेनी स्टॉक मार्केट में न्यूज और मार्केट में इसकी हाइप कितनी, इसके बदौलत चलती है। तो Biogen pharma केम जो कंपनी है, देखिए मार्केट में इसकी हाइप है, लोग इसके शेयर्स के दीवाने हैं, बेशक रखना चाहते हैं। और प्रमोटर्स के पास जब बिल्कुल हिस्सेदारी नहीं तो जाहिर सी बात है कि ऑपरेटर्स इस कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर ऊपर जाएंगे। तो अगर आप नए हैं एंट्री लेना चाहते हैं तो आर एस आई जब तीस पैंतीस के आसपास आएगा तो थोड़ा कम अमाउंट जितना आप रिस्क लेने की कैपेबिलिटी रखते हैं लगा सकते हैं। ऑपरेटर्स जब इसमें गेम खेलेंगे तो आपको मुनाफा हो जाएगा। और जो लोग अभी इसमें हाई प्राइस पर खरीद के बैठे हुए हैं उनके लिए सलाह तो यही रहेगा कि आप ठहरिए, क्या कीजिएगा, निगेटिव में बेचने का तो कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए जब शेयर प्राइस ऊपर जाएगा तब बेच कर निकल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो पूछिए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।